Hello guys, welcome back to our channel. मैं हूं विक्रांत शर्मा। जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि SBI credit card के 25 साल पूरे हो चुके हैं, तो मैंने एक्सपेक्ट किया था कि 25th anniversary पे SBI credit cards अपना कोई न्यू क्रेडिट कार्ड लॉन्च करेंगे रुपे नेटवर्क पे, ताकि जो यूपीआई क्रेडिट कार्ड लिंकेज का ये लीग चल रहा है इसको एसबीआई जल्दी ज्वाइन कर सके। एंड जैसा मेरा एंटिसिपेशन था वही हुआ। फाइनली SBI credit cards ने पेटीएम के साथ मिलके दो नए क्रेडिट कार्ड लॉन्च कर दिए हैं ऑन रुपे नेटवर्क। तो इन क्रेडिट कार्ड्स का ये फ़ायदा होगा कि अब आप इन SBI credit cards को जब एसबीआई अपना यूपीआई क्रेडिट कार्ड लिंकेज जो है उसको अनाउंस कर देंगे तो उसके बाद आप इन क्रेडिट कार्ड्स को अपने यूपीआई से लिंक करके डायरेक्टली पेमेंट कर पाएंगे। एंड बेनिफिट क्या मिलेगा, आपके जो यूपीआई ट्रांजैक्शंस होंगे आपके RuPay credit card के थ्रू, उस पर मिलेगा आपको कैशबैक। तो सारी जानकारी इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। चैनल पे नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Without further delay let's get into the details. तो सबसे पहले एसबीआई का पेटीएम के साथ ऑलरेडी दो क्रेडिट कार्ड्स आते हैं जो मिलते थे हम लोगों को वीज़ा नेटवर्क पे। जिन क्रेडिट कार्ड्स पे आपको एक तो सेलेक्ट क्रेडिट कार्ड है, एक दूसरा नॉर्मल वाला क्रेडिट कार्ड था। सेलेक्ट क्रेडिट कार्ड से जब हम पेटीएम ऐप पे ट्रैवल एंड मूवीज़ पे स्पेंड करते हैं तो वहाँ पे फाइव परसेंट का कैशबैक मिलता है। एंड जो दूसरा वाला क्रेडिट कार्ड है नॉर्मल वाला, उस पर मिलता है थ्री परसेंट का कैशबैक। एंड बाकी अदर जो पेमेंट्स करते हैं आप पेटीएम ऐप पे, उस पर टू परसेंट का कैशबैक मिलेगा। और बाकी अदर जितने भी कैटेगरीज है, चाहे ऑनलाइन है या ऑफलाइन है, जहाँ भी आप स्पेंड कर रहे हो उस पर मिलता है आपको वन परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक। तो ये जो अनलिमिटेड कैशबैक है आपको यूपीआई ट्रांजैक्शन पे भी मिलेगा। अगर आप इन दोनों में से कोई भी क्रेडिट कार्ड रुपे नेटवर्क पे लेते हैं तो आप अपने यूपीआई से जब उसको लिंक कर लेंगे तो जहाँ भी आप इन क्रेडिट कार्ड से स्पेंड करेंगे, आप मान लीजिए कि आप अपने एक पड़ोस के किराना स्टोर पे गए और वहाँ पे भीम से आपने क्यूआर कोड स्कैन किया और अपने क्रेडिट कार्ड के थ्रू पेमेंट किया, तो जो आपका स्पेंड होगा उस पर आपको वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा। तो या आपका जो क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करने का एक्सपीरियंस है रुपए के थ्रू वो चेंज होने वाला है एंड मज़ा आने वाला है। ये जितने भी कैशबैक आपको मिलते हैं सारे के सारे अनलिमिटेड है, यानी कि विदाउट कैपिंग आते हैं। प्लस इसके साथ आपको पेटीएम का एक मेंबरशिप मिलता है जिसमें आपको पचहत्तर हज़ार रुपये तक के बेनिफिट्स जो हैं अलग-अलग मेंबरशिप्स में मिल जाते हैं। तो आपका पेटीएम फर्स्ट का मेंबरशिप इन क्रेडिट कार्ड के साथ एक्टिवेट हो जाता है। सेलेक्ट क्रेडिट कार्ड जो है इस पे आपको एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस का बेनिफिट भी मिल जाता है। अगर इसकी वैल्यू की बात करें तो ये ऑलमोस्ट फोर्टीन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ के फ़ी के साथ आता है, बट जो नॉर्मल वाला पेटीएम कार्ड होगा वो फोर हंड्रेड नाइन्टी नाइन फ़ी के साथ आएगा। प्लस सेलेक्ट क्रेडिट कार्ड पे आपको प्रायोरिटी पास का मेंबरशिप फ्री मिलता है दो साल के लिए। नाइन्टी नाइन डॉलर की ये मेंबरशिप होती है जो बिल्कुल आपको टोटली इस कार्ड के साथ फ्री मिल जाएगी। एंड जो नॉर्मल वाला पेटीएम कार्ड है उस पर कोई एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस का बेनिफिट नहीं मिलेगा। दोनों ही क्रेडिट कार्ड पे माइलस्टोन बेनिफिट भी मिलते हैं। सेलेक्ट क्रेडिट कार्ड पे अगर आपने क्रेडिट कार्ड से आप चार लाख रुपए स्पेंड कर लेते हैं तो दो हज़ार रुपये की वैल्यू का वाउचर मिलेगा। एंड अगर आप छः लाख रुपए स्पेंड कर लेते हैं एक साल में तो चार हज़ार रुपये की वैल्यू का आपको वाउचर मिलता है। एंड जो नॉर्मल वाला पेटीएम कार्ड होगा उस पर अगर आप एक साल में एक लाख रुपए स्पेंड कर लेते हैं तो नेक्स्ट ईयर का जो पेटीएम का मेंबरशिप होगा, फर्स्ट मेंबरशिप, वो फ्री आपको मिल जाएगा। बेसिकली ये जो दोनों Paytm SBI credit cards हैं जो ऑलरेडी वीज़ा नेटवर्क पे अवेलेबल थे, बेनिफिट्स टोटली सेम है।
बट चेंज क्या होगा? Network, that is RuPay. Purpose सिर्फ यही है कि आपका जो Rupay Credit Card को यूपीआई से लिंक करके आपका जो पेमेंट एक्सपीरियंस है उसको और स्मूथ बनाया जाए। ये पर्पस है 25th anniversary पे इन क्रेडिट कार्ड्स को लॉन्च करने का। And Paytm and SBI cards are very hopeful कि इन क्रेडिट कार्ड्स को लॉन्च करने से इवन पेटीएम पे भी अब आपको क्रेडिट कार्ड को यूपीआई से लिंक करने का बेनिफिट मिल चुका है, जहां पे आप अब इन कार्ड्स को डायरेक्टली अपने यूपीआई से लिंक करके पेटीएम ऐप के थ्रू ही पेमेंट कर सकते हैं। इन क्रेडिट कार्ड को डायरेक्टली अप्लाई करने का कोई ऐसा लिंक नहीं है, बट जब आप फ्यूचर में Paytm SBI credit cards को अप्लाई करेंगे तो शायद वहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा देखने के लिए कि आपको ये क्रेडिट कार्ड वीज़ा नेटवर्क पे चाहिए या रुपे नेटवर्क पे चाहिए। जैसा हम लोग देखते हैं Tata new HDFC credit cards में भी कि जब आप कार्ड अप्लाई करते हैं तो आपको ऑप्शन मिलता है कि आपको वीज़ा पे चाहिए या फिर रुपे प्लेटफॉर्म पे चाहिए। तो इस तरीके से इनमें भी ऑप्शन मिलेगा। अप्लाई करेंगे कहाँ से, आपको अप्लाई करने का ऑप्शन पेटीएम ऐप से ही मिलेगा, वहाँ पे आपको ऑप्शन दिखा दिया जाएगा। अभी फ़िलहाल एसबीआई और एचडीएफसी के साथ मिलकर पेटीएम क्रेडिट कार्ड्स इंट्रोड्यूस किए गए हैं जो आपको मिल जाते हैं। तो ये आपके लक की बात है कि आपको एचडीएफसी का ऑप्शन आता है या फिर एसबीआई का आता है। बट मैंने ये भी देखा है कि अगर आपका एचडीएफसी का ऑप्शन आया और आपने उसको अप्लाई किया पेटीएम ऐप पे एंड आपका अगर एचडीएफसी वाला कार्ड रिजेक्ट हो जाता है तो साइमल्टेनियसली फिर ये कुछ टाइम बाद एसबीआई कार्ड का ऑप्शन दे देते हैं कि अब आप एसबीआई में ट्राई कर लीजिए। तो ये आपको दोनों बैंक का ऑप्शन देते हैं। और रही बात की अब SBI credit card का यूपीआई लिंकेज फैसिलिटी कब आने वाला है, तो बहुत जल्द आने वाला है, क्योंकि एसबीआई कार्ड लगे पड़े हैं तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जल्दी से ये ऑप्शन हम लोगों को मिल जाएगा। अगर इन दोनों क्रेडिट कार्ड्स के बारे में मैं आपको अपना ओपिनियन बताऊं तो कार्ड ठीक ठाक है, अनलिमिटेड जो कैशबैक है वो मिल जाता है। बट जो पेटीएम सेलेक्ट क्रेडिट कार्ड है एसबीआई वाला, उस पर फ़ी थोड़ा सा ज़्यादा है, 999 होता तो it was good, but पंद्रह सौ रुपये ज़्यादा हो जाता है। बट अगर आप एक हाई स्पेंडर हैं तो आपके लिए मैनेजेबल है, you can go for that. बाकी आपका क्या मानना है इस न्यूज़ के बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.